दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कृष्य से जुड़ी ऐसी ही महत्रोपूर इमम रोचक जानकारियों के लिए बिल आइकन दबाना बिलकुल ना भूले। असल के उपनी भाग में होने वाले रोगों में कई प्रकार के रोग हो सकते हैं। उधारं के तौर पर खेती मंदाई या धान का सबसे महत्रोपून रोग मारा जाता है। इसमें धान के पौधों पर सफेद, गुलाबी या पीले रंके छोटे दाग बन जाते हैं। जिसके कारण पौधे अच्छे से नहीं पल पाते हैं। इस रोग का कारण मुखिता पीठी, प्यारी लोना और मैगनोपोर्ता नामक कवकों का संक्रमण होता है। शीत प्लाइट या शिखा बीमारी, इस रोग में धान के पत्तों की आवरती पर सफेद या पीले रंके बड़े दाग बन जाते हैं। ये दाग धीरे धीरे पूरे पौधे को चाप लेते हैं और पौधे का विकास्वा उसके उत्पादन को प्रवावित करते हैं। इस रोग का कारण प्रमुक्तर राइजोक्टोनिया नामक का वक होता है। लीफ फोल्ड या रोग धान के पत्तों के खिनारों को मोड़ कर वक्र बना देता है। इसके कारण पत्तिया मुड़ जाती हैं। इस रोग के कीट निचली तली में संचार करते हैं और धान के पत्तों को खाते हैं। खेती मदुमक्खी या एक प्रमुक कीट है जो धान की फसल पर प्रवाव डालती है। इसके प्रमुक लगशन में धान के पत्तों पर पीले रंग के दाग, पत्तियों के सूखने के लखशन और पौदों की वृति में कमी शामिल है। धानी कीट या कीट धान की फसल पर प्रवाव डालती है और पौधों के रश-ंचैन को कम कर देती है। इसके प्रमुख लक्षण में धान के पत्तों पर गहरे नीले रंगे दाग, पत्तियों के सूखने के लक्षण और उन पर कीट की उपस्तिती शामिल है। अंकुष शिद्रक यानि लीफ स्कॉल्ड या रोग धान के पत्तों पर प्रभाव डालता है और पत्तियों पर सफीद रंग के छोटे दाग बन जाते हैं। इसके प्रमुख लक्षण में पत्तियों की लकडीदार बनावट और पत्तियों की योंगता की कमी शामिल है। तो ये थे धान की फसल के उपरी भाग में होने वाले रोगों के कुछ उदारण। यदि आपकी धान की फसल में कोई रोग के संकेत पाये जाते हैं तो आपको स्थानी कृष्णी विश्यशग्य से सला लेनी चाहिए और उचित रोग प्रवंधन के उपाय अपनाने की आवश्यक्ता है। किसान में तो अब हम बात करेंगे धान की फसल के निचले भाग में होने वाले कुछ प्रमुख रोगों के बारे में। प्रभावित हो जाता है। इसका कारण मुखेता अनुस्पोरा और कोलेटो ट्रिचम नामक का वक होते हैं। फसारियम रोग इस रोग में धान की जड़ों पर गहरे लाल रंके दाग बन जाते हैं। इस रोग के जीवानों पौधों की जड़ों को खाते हैं और उन्हें कमजोर बना देते हैं। इस रोग का कारण प्रमुक्ता फ्युजारियम नामक का वक होता है। गुमा रोग या रोग धान की पत्तियों पर होता है। इस दोरान धान की पत्तियों पर छोटे छोटे लाल रंके दाग बन जाते हैं। इस रोग की वज़ा बैक्टीरिया होते हैं और इसे वर्षा के समय में फैलने की संभावना अधिक होती है Root Nodal Nematode या कीट धान की जड़ों में प्रभाव डालती है और उन्हें शिंड कर देती है इसके अलावा धान की जड़ों पर छोटे दाग बन जाते हैं और पौधों को कमजोर कर देते हैं छोटे ब्राउन स्पॉट इस रोग में धान के पत्तों पर छोटे गहरे भूरे दाग बन जाते हैं ये दाग पौधे के विकास को प्रभावित करते हैं और उत्पादक्ता में कमी लाते हैं तो किसान में तो ये थे धान के निचले हिस्से में लगने वाले कुछ प्रमुक रोग अब हम बात करेंगे धान की फसल में मिट्टी के संक्रमण से होने वाले कुछ प्रमुक रोगों के बारे में ये रोग विभिन प्रकार के कीट, कवक और पैथोजन यानी रोगाणूं के कारण हो सकते हैं ये रोग इस प्रकार हैं फुसारियम विल्ट इस रोग में मिट्टी में मौझूद फिवजारियम नामक कवक के कारण धान के पौदे काले हो जाते हैं या फिर सूख जाते हैं फिवजारियम रूट रोट इस रोग में मिट्टी में मौझूद फिवजारियम कवक धान की जड़ों को प्रभावित करते हैं इसके परिणाम सुरूप धान के पौदे कमजोर हो जाते हैं, पत्तियां सूखने लगती हैं और एक समय बाद मर जाती हैं। इस रोग में मिट्टी में मौजूद नेमेटोड कीट धान की जड़ों को प्रभावित करती है। ये कीट फसल की जड़ों में घुश जाते हैं और गाठों का निर्माण करते हैं, जिससे पौधों का विकास और पैथलोजी प्रभावित होता है। आवरती मदुमक्खी इस कीट के संक्रमण से धान की प्रकृती और मदुमक्खी के आक्रमण के बीच एक संगर्श होता है। ये कीट धान की मिट्टी में रहते हैं और पौधों की जड़ों और मोतियों को खाते हैं, जिससे पौधों की विकास प्रक्रिया प्रभावित होती है। रूट लेशनिया इसमें मिट्टी में मौझूद कवक प्रोहिबीटोरिया धान की जड़ों को प्रभावित करता है। ये कवक पौधों की जड़ों में दाग बना देते हैं और प्रमुक्ता धान की प्रकृती में होते हैं। तो किसामितों ये थे धान की फसल में लगने वाले विबिन प्रकार के रोक जिन से धान की उत्पादक्ता प्रभावित हो सकती है।